तो क्या हाल है सिक्सर के चाहने वालों, विकेट के मतवालों और क्रिकेट के दीवानों। आपको पता है ना World Cup स्टार्ट होने वाला है, तो सभी टीमें तैयारियां चालू कर दी हैं। World Cup हमारा होगा, World Cup हमारा होगा। ऑस्ट्रेलिया भी कह रहा है यार World Cup हम जीतेंगे, इंग्लैंड भी कह रहा है World Cup हम जीतेंगे, साउथ अफ्रीका कह रहा है World Cup हम जीतेंगे, यहाँ तक का पाकिस्तान भी कह रहा है World Cup तो हम ही जीतेंगे। तो भैया इंडिया क्यों पीछे रहेगा? इंडिया का अच्छा बेटे, सारे लोग लाइन में लगे हो, अभी आने दो, बाप को आने दो, क्योंकि क्रिकेट की दुनिया के ना बेताज बादशाह हैं हम। जहां से इंडिया खड़ा होता है वहीं से लाइन शुरू होती है। तो भाई इंडिया क्यों पीछे रहेगा? इंडिया भी ना तैयारी करने लग गया किसकी? World Cup की। World Cup से पहले इंडिया को तीन टी ट्वेंटी मैच ऑस्ट्रेलिया से खेलने हैं और तीन T twenty match South Africa से खेलने हैं। तो मौका दस्तूर अच्छा है अपने खिलाड़ियों को परखने का, समझने का, आजमाने का कि भैया जिनको हमने World Cup के स्क्वाड में सिलेक्शन किया क्या सच में World Cup के लायक है कि नहीं है। वैसे आप सबको पता है ना टीम इंडिया का World Cup स्क्वाड क्या है, नहीं पता? अगर नहीं पता तो चलो एक बार मैं जल्दी से दोहरा देता हूं। तो बल्लेबाज एंड विकेट कीपर है रोहित शर्मा, के एल राहुल, विराट कोहली, सूर्या कुमार यादव, ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक। ऑलराउंडर्स की बात करें हार्दिक पांड्या, रविचंद्रन अश्विन, दीपक हुडा, अक्षर पटेल। गेंदबाजों की बात करें तो हर्षल पटेल, भुवनेश्वर कुमार, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और युजवेंद्र चहल। और रिजर्व प्लेयर की बात करें जिनकी बाद में जरूरत पड़ सकती है वो प्लेयर है मोहम्मद शमी, श्रेयस अय्यर, रवि बिश्नोई एंड दीपक चाहर। तो भाई साहब ये है टीम इंडिया का स्क्वाड, लगभग सबको पता चल गया था। मैंने सोचा चलो एक बार मैं भी बता देता हूं। वैसे आप सोच रहे हैं तूने कौन सा कुछ अलग बता दिया, तूने तो वही बताया जो सारी दुनिया बता रही है। हाँ भाई साहब बिल्कुल वही बताया, लेकिन जो मैं Playing 11 बताने वाला हूं ना कि World Cup में किस Playing 11 के साथ इंडिया उतरेगा, खास करके अपने पहले मैच में या फिर आगे वाले मैचों में, वो शायद कोई नहीं बताएगा, वो तो आपका भाई बताएगा। अब बोलोगे अच्छा बेटे तुझे इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस तू बताएगा, तू सिलेक्टर हो गया क्या? भाई मैं सिलेक्टर नहीं हो गया, लेकिन थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस तो हो ही गया है। तो चलो फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं ना। आप कह रहे हो बोर कर रहे हैं, नहीं बोर नहीं करते, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम यहाँ पे ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो रोहित शर्मा, धाकड़ रोहित शर्मा, इनके साथ के एल राहुल। अभी तो जो दिख रहा है उसके हिसाब से के एल राहुल लग रहा है, लेकिन जो ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के सामने छह टी ट्वेंटी मैच खेलने जाना है ना, ये कुछ और भी फैसले कर सकता है। रोहित शर्मा को तो फिक्स है, रोहित शर्मा धाकड़ बल्लेबाज ओपनिंग करेगा, लेकिन के एल राहुल की परफॉर्मेंस खुदा ना खास्ता ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के सामने खराब होती है ना, तो इनको बोलते जाएगा भैया दामाद जी बाय बाय, आप साइड में हो, हम रोहित शर्मा के साथ विराट कोहली को भी मौका दे सकते हैं, विराट कोहली भी ओपन कर सकते हैं। याद रखना अगर के एल राहुल की परफॉर्मेंस खराब होती है, अगर विराट कोहली नहीं तो ऋषभ पंत भी ओपनिंग कर सकते हैं। आप बोले भाई साहब चूतिया हो क्या, ऋषभ पंत भाई रोहित शर्मा ने आजमाया था, किसको आजमाया था? ऋषभ पंत को आजमाया था, याद है ना जब अभी इंग्लैंड में टी ट्वेंटी मैच खेले गए थे, उसके बाद वेस्ट इंडीज में, तो वहां पे ऋषभ पंत को भी ओपन करने का मौका दिया था। तो ऋषभ पंत भी ओपन कर सकते हैं किसके? रोहित शर्मा के साथ। अगर के एल राहुल आउट ऑफ फॉर्म होते हैं, उनकी जो फॉर्म होती है बिल्कुल टाई टाई फिस होती है। और तीसरे ऑप्शन की बात करें तो सूर्य कुमार यादव, क्योंकि सूर्य कुमार यादव कहता है भैया मुझको कहीं भी खिला लो मैं चमकता जरूर हूं। तो ये ओपनिंग जोड़ी हो सकती है, फर्स्ट प्रायोरिटी होगी रोहित शर्मा एंड के एल राहुल। लेकिन के एल राहुल अगर फ्लॉप होते हैं खुदा ना खास्ता, तो विराट कोहली, ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर तीन और ऑप्शन है रोहित शर्मा का साथ देने के लिए ओपनिंग में। वैसे अभी हम ना रोहित शर्मा और के राहुल को लेकर चलें। तीसरे नंबर की बात करें तो भाई साहब किंग कोहली, किंग कोहली तो खेलेगा तीसरे नंबर पे ना। किंग कोहली तभी नहीं खेलेगा तीसरे नंबर पे, या तो के राहुल फ्लॉप हो जाए। रोहित बोले भाई विराट कोहली ऐसा करना, ये के तो अपना बढ़िया खेल नहीं रहा है, इसको हम भगाते हैं, तू मेरे साथ ओपन करने आ जा, क्योंकि जब तूने लास्ट मैच में अफगानिस्तान के सामने ओपन करी थी तो सेंचुरी मारी थी यार, तो तू आ सकता है। एक ये वजह हो सकती है जब विराट कोहली तीसरे नंबर पे बल्लेबाजी ना करे। दूसरी वजह यह हो सकती है कि विराट कोहली कहते भैया मैं खेल ही नहीं रहा, मैं तो इस बार World Cup ना टीवी में देखूंगा, मैं जा ही नहीं रहा। वैसे पागल हो, कौन सा खिलाड़ी ऐसा बोलेगा कि भाई मैं खेल नहीं रहा, इंडिया टीम में खेलने को मौका मिले वो खिलाड़ी के मैं खेल ही नहीं रहा, हो ही नहीं सकता। या तीसरा रीजन है कि या कोहली अनफिट हो जाए या कुछ और हो जाए, तो मतलब तभी विराट कोहली तीसरे नंबर पे नहीं खेलेगा, नहीं तीसरे नंबर पे विराट कोहली फिक्स है। चौथे नंबर की बात करें तो आपको यहाँ पे सूर्य कुमार यादव दिखेंगे। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो बहुत अच्छी फॉर्म नहीं चल रही है, लेकिन इनको शुरू के मैचों में मौका मिलेगा। किसको? सूर्य कुमार यादव को शुरू के मैचों में मौका मिलेगा। अगर वहां पे इनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होती, डगमगाती है, तो इनकी जगह पे दीपक हुडा कह रहा है कि भैया मैं आने के लिए तैयार हूं, कुंडी मत खड़काओ राजा, ऐसे गाते हुए ना आ जाएगा दीपक हुडा, क्योंकि दीपक हुडा भी लाइन लगा के बैठा है। अगर चौथे नंबर पे सूर्य कुमार बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पाते तो दीपक हुडा आ जाएगा। दीपक हुडा भी बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पाएगा ना तो बोलेगा कि इन दोनों को अनफिट करो, श्रेयस अय्यर को रिजर्व प्लेयर के तौर पर रखा ना, उसको अंदर कर लो, इनको बहाने कर दो कि भैया इनको चोट लग गई, इनकी टट्टी हो रही है, इनको बाहर कर दो। श्रेयस अय्यर को चौथे नंबर पर मौका देते। लेकिन अभी की बात करें तो मुझे पूरी पूरी चांस है कि सूर्य कुमार यादव ही चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करते नजर आएंगे। पांचवें नंबर की बात करें तो ऋषभ पंत या फिर हार्दिक पांड्या। हार्दिक पांड्या तो Playing 11 में होगा, चाहे छह के छह सारे के सारे मैच फ्लॉप हो जाए, बस हार्दिक पांड्या अनफिट ना हो। अगर हार्दिक पांड्या फिट रहता है तो सारे मैच खेलेगा, चाहे बल्ले से रन बनाए, चाहे विकेट ले या ना ले, लेकिन हार्दिक पांड्या खेलेगा। तो हार्दिक पांड्या पांचवें छठे नंबर पर। अगर ऋषभ पंत Playing 11 में होगा तो ऋषभ पंत पांचवें नंबर पे खेलेगा। लेकिन ऋषभ पंत की अगर परफॉर्मेंस डगमगाती है तो कहेगा भैया अब ना हीरोपंती नहीं चलेगी तुम्हारी, अगर तुम डगमगाओगे तो डीके बैट कर रहा है, डीके को हम लाएंगे, डीके को खिलाएंगे। अगर ऋषभ पंत चलेगा तो पांचवें नंबर पे खेलेगा, ऋषभ पंत नहीं चलेगा तो हार्दिक पांड्या पांचवें पे खेलेगा और छठे पे खेलेगा अपना डीके दिनेश कार्तिक। लेकिन अगर ऋषभ पंत की हीरोपंती चलती है तो पांचवें पे ऋषभ पंत और छठवें नंबर पर अपना कुंफू पांड्या हार्दिक पांड्या खेलते नजर आएगा। तो छह प्लेयर तक का हमने जान लिया। सातवें नंबर की बात करें तो यहाँ पे जो लड़ाई है ना काफी ज्यादा कसम कसम की है, क्योंकि यहाँ पे अक्षर पटेल अपनी दावेदारी तो बिल्कुल पेश कर रहा है, क्योंकि रविंद्र जडेजा के बाद कोई ऑप्शन बनता है ना तो वो सीधा सीधा अक्षर पटेल का बनता है। तो मुझे लग रहा है सातवें नंबर पर अक्षर पटेल ही खेलता नजर आएगा, जो कि लेफ्ट आर्म गेंदबाजी भी करेगा और उसके साथ साथ बल्लेबाजी भी जबरदस्त करता है।
लेकिन खुदा ना खास्ता अक्षर पटेल की जो परफॉर्मेंस होती है वो डगमगाती है, तो इनकी जगह पे दीपक हुडा या फिर रविचंद्रन अश्विन किसी एक को मौका मिल सकता है। लेकिन अगर हम अभी की देखें तो ढाई अक्षर प्रेम के यानी अक्षर पटेल ही खेलता नजर आएगा सातवें नंबर पर। तो दो ऑलराउंडर हो गए हार्दिक पांड्या और अक्षर पटेल, बाकी पांच बल्लेबाज, अब बच रहे चार गेंदबाज। चार गेंदबाजों की बात करें तो पर्पल यानी हर्षल पटेल तो जरूर खेलेगा आठवें नंबर पर, क्योंकि हर्षल पटेल ना बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेते हैं और साथ में गेंदबाजी टी ट्वेंटी में कमाल की करते हैं। क्योंकि इंडिया में ना बुमराह के बाद कोई डेथ ओवर का स्पेशलिस्ट दिख नहीं रहा, तो हर्षल पटेल तो खेलना ही खेलना है। हाँ, बशर्ते अगर अनफिट वनफिट नहीं होते तो ये खेलते रहेंगे। और अगर बात करें नौवें नंबर की तो भुवनेश्वर कुमार, भुवनेश्वर कुमार के ऊपर डिपेंड करता है जो अभी मैचेस होंगे ना यहाँ पे कैसी परफॉर्मेंस करते हैं ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के सामने। अगर ये भाई साहब अच्छी परफॉर्मेंस ना कर पाएंगे तो बीसीसीआई बोलेगा जो अपना भुवनेश्वर कुमार है ना उसकी कोहनी में, बैक पे, पैर पे कहीं ना कहीं चोट का बहाना कर देगा, बोलेगा इनकी जगह पे ना मोहम्मद शमी या फिर दीपक चाहर को अंदर ले लेते हैं। लेकिन डिपेंड ये भी करता है मोहम्मद शमी दीपक चाहर को जो ऑस्ट्रेलिया और अभी साउथ अफ्रीका के सामने मौका मिला, अगर इसमें अच्छी परफॉर्मेंस होती मोहम्मद शमी या दीपक चाहर की ना तो भैया यही कहेंगे कि भुवनेश्वर कुमार को बाहर करो, मोहम्मद शमी या दीपक चाहर को लाओ। लेकिन अगर अभी के हिसाब से देखें तो नौवें नंबर पर यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार खेलते नजर आएंगे। दसवें नंबर की बात करें जस्सी जैसा कोई नहीं भाई, कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर से उधर हो जाए, बस जस्सी अनफिट ना हो, दसवें नंबर पर जसप्रीत बुमराह खेलेगा तो जसप्रीत बुमराह खेलेगा, तो यहाँ पे कोई बहस तो बनती नहीं। और ग्यारहवें नंबर की बात करते हैं यूजी चहल पहल, लेकिन चहल पहल की भी कहानी वही है। अगर जो अभी ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के सामने टी ट्वेंटी मैच है या World Cup के शुरू के दो तीन मैच में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाए तो यूजी चहल को बोलेंगे भैया तुम भी कोई बहाना कर दो, मेरी बीमार हो गई है, मेरी मिसेज मेरे को बहुत याद कर रही है, मेरे को घर जाना है। जो रिजर्व में बैठा रवि बिश्नोई, रवि बिश्नोई को इंटर करवाते हैं और रवि बिश्नोई को खिलाएंगे। तो इसलिए इंडिया ने इस बार जो सोच समझ के चार प्लेयर रिजर्व में रखे हैं ना, बहुत सोच समझ के रखे, जरूरत पड़ने पे उनको यूज करेंगे। जो प्लेयर बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पाएंगे उनको बोलेंगे भैया आप कोई भी बहाना करो, नहीं करोगे तो हम आपको अनफिट घोषित करेंगे, उनकी जगह पे उन प्लेयर को लेके आएंगे। अगर आप परफॉर्मेंस अच्छी नहीं दे पाओगे तो आप Playing 11 पे रह गए। तो अगर हम इस बार World Cup की बात करें तो कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिनकी Playing 11 में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जगह है, बाकी कौन से ऐसे प्लेयर हैं जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होगी तो वो बाहर हो सकते हैं। तो रोहित शर्मा कप्तान, ये तो हंड्रेड परसेंट खेलेगा। के एल राहुल, विराट कोहली, किंग कोहली यानी रन मशीन कोहली भी पक्का हंड्रेड परसेंट खोलेगा। हार्दिक पांड्या चौथा प्लेयर हो गया जो हंड्रेड परसेंट खेलेगा ही खेलेगा। अगर हम यहाँ पे चौथे प्लेयर की बात करें जसप्रीत बुमराह, बुमराह का मुझे लग रहा है हंड्रेड परसेंट श्योर है ये खेलेगा खेलेगा। बाकी के प्लेयर का ना इस बारी कोई भरोसा नहीं कर सकते, जो अच्छी परफॉर्मेंस देगा वही खेलेगा, जो अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देगा उससे बोल दिया जाएगा भैया आप ना थोड़ा सा साइड में हो जाओ, दूसरे प्लेयर जो है ना वो इंतजार कर रहे हैं बढ़िया परफॉर्मेंस करने का, थोड़ा सा उनको भी मौका दे देते हैं। तो World Cup में यही होने वाला है। बस इंडिया को ना इस बारी World Cup जीतना है, कैसे भी करके जीतना है, उसके लिए कुछ भी करना पड़े, इधर उधर तिकड़म लगाना पड़े, बस जीतना है भाई। इंडिया World Cup जीते कौन नहीं चाहता, हम सभी तो चाहते हैं इंडिया World Cup जीते। एक बार फिर से चिल्लाए इंडिया इंडिया इंडिया। बाकी World Cup स्टार्ट हो रहा है, सारी जो कवरेज होगी सभी मैचों के प्रेडिक्शन, सभी मैचों की फैंटेसी एनालिसिस आपको मेरे ही चैनल पे मिलती रहेगी। तभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाकी आगे जब कभी, क्योंकि अभी मैचेस चल रहे, कोई अनफिट होगा, किसी की तबीयत खराब होगी, कुछ इधर उधर होता रहेगा ना, तो सारी जानकारी World Cup की आपको यहीं पे मिलेगी। मेरे साथ मजा आएगा, एंजॉय करेंगे। World Cup में इस बार इंडिया के लिए दुआ करेंगे जिससे इंडिया जीते World Cup, हम फिर चिल्लाएंगे इंडिया इंडिया इंडिया। तो चलो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक बेहतर वीडियो के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.